हेलो गुड मॉर्निंग, मैं कुंदन सिंह TVL Coaching के मेरे इस यूट्यूब चैनल पर आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं, हमने कक्षा दसवीं के बोर्ड परीक्षा हेतु हिंदी और संस्कृत का पूरा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन वाला सॉल्यूशन पढ़ा दिया। अब जो ये वीडियो शुरू होने वाला है, यह वीडियो ना भूगोल का चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन वाला वीडियो है, ठीक है। तो हम लगातार आपके लिए भूगोल के कई वीडियो का सीरीज लाएंगे जो मैट्रिक के बोर्ड परीक्षा हेतु बहुत ही लाभप्रद साबित हो सकते हैं, और ये सारे वीडियो ना चैप्टर वाइज ही होंगे। तो देखिए, जैसा कि आप सामने देख सकते हैं, हम भूगोल का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सीरीज चला रहे हैं। इसमें भूगोल हम पढ़ाएंगे आपको, चैप्टर वाइज पढ़ाएंगे और फुल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सोल्यूशन हम आपको देंगे, ठीक है, जो आपके मैट्रिक के बोर्ड परीक्षा में काफ़ी अच्छे साबित हो सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। कक्षा दस भूगोल, और वो भी Bihar Board के अनुसार कक्षा दसवीं के लिए, ठीक है। पहला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। सवाल है, सौर ऊर्जा निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन है? तो सबसे पहले हम संसाधन की बात करते हैं। संसाधन होता क्या है? तो सबको मालूम होगा कि उपयोग में लाई जाने वाली सभी वस्तुएं संसाधन कहलाती है। उपयोग में लाई जाने वाली सभी वस्तुएं संसाधन कहलाती है, और ब्रह्मांड का कोई भी ऐसा वस्तु नहीं है जिसका उपयोग नहीं होता है, अतः ब्रह्मांड की सभी वस्तुएं संसाधन है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, सौर ऊर्जा निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन है? तो सौर ऊर्जा का मतलब क्या है? धूप यानी सनलाइट। तो सनलाइट कल भी था, आज भी है और कल भी रहेगा। तो इस, इसका मतलब क्या? सनलाइट निरंतर बनता रहता है, रिसाइकल होता रहता है, इसलिए हम सौर ऊर्जा को नवीकरणीय संसाधन कहेंगे। नवीकरणीय का मतलब जो अपना रूप फिर से ले ले, ठीक है, जिसका हम फिर से उपयोग कर सके उसे नवीकरणीय कहेंगे, और जि, जिसका उपयोग फिर से ना हो सके उसे हम अनवीकरणीय कहेंगे। जैसे में कोयला क्या होगा? कोयला अनवीकरणीय संसाधन होगा। क्यों होगा? क्योंकि आप यदि कोयला को जला दीजिएगा तो राख उत्पन्न होगा, ना कि कोयला, ठीक है, इसलिए कोयला अनवीकरणीय संसाधन है और सौर ऊर्जा नवीकरणीय संसाधन है। मतलब नवीकरणीय अनवीकरणीय संसाधन में कोई सवाल ऑब्जेक्टिव में पूछता है तो ये सही सवाल ना बाई ऑप्शन होते हैं, आप चारों ऑप्शन को ध्यान से देखिएगा तब जाकर टिक कीजिएगा। याद रखिएगा, नवीकरणीय का मतलब क्या है? जिसे फिर से उपयोग में लाया जा सके, और अनवीकरणीय का मतलब क्या है? जिसे फिर से उपयोग में नहीं लाया जा सके। जो कैसे आपने केमिस्ट्री में पढ़ा है कि मतलब अ, अ, कोई वस्तु नया रूप लेता है और फिर नया रूप से अपने पुराने वाले रूप में आ जाता है, तो उसको हम क्या कहते हैं? भौतिक अभिक्रिया, और नहीं आता है तो उसको हम बोलते हैं रासायनिक क्रिया। तो ठीक है, यहाँ भी भूगोल में ऐसा ही पढ़ना है, भौतिक अभिक्रिया वाला रूप ही नवीकरणीय हो जाएगा और रासायनिक अभिक्रिया वाला रूप अनवीकरणीय हो जाएगा, ठीक है। तो, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आपने सवाल समझा, सौर ऊर्जा निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन है? तो सौर ऊर्जा निम्नलिखित में से नवीकरणीय संसाधन है, ठीक है। अगला प्रश्न है, पवन ऊर्जा, पवन ऊर्जा बोले तो हवा किस प्रकार का संसाधन है? तो पवन ऊर्जा भी ना हमारा नवीकरणीय संसाधन ही होगा, क्योंकि कल भी हवा बह रहा था, आज भी हवा बह रहा है और कल भी हवा बहेगा, इसलिए पवन ऊर्जा जो है, हवा जो है, हवा भी एक नवीकरणीय संसाधन ही है, ठीक है। अगला प्रश्न है, पर्यावरण संरक्षण के लिए पहला विश्व शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? मतलब ना विश्व शिखर सम्मेलन का मतलब क्या, पूरा संसार के देश जितने भी हैं ना, सब देश के जो प्रमुख प्रमुख व्यक्ति होते हैं वह एक जगह इकट्ठा होते हैं और उन लोगों के बीच वार्तालाप होता है कि हम क्या करें और क्या नहीं करें कि पर्यावरण पर आपत्ति ना उठे, पर्यावरण संरक्षित रहे, पर्यावरण सुख खुशहाल रहे, और इसी को हम बोलते हैं पर्यावरण संरक्षण अधिनियम, ठीक है, जो 1986 में पारित हुआ था भारत में। तो यहाँ पर लिखा हुआ है पर्यावरण संरक्षण के लिए पहला विश्व शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो याद रखिएगा स्टॉकहोम में हुआ था। पहला शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो स्टॉकहोम में हुआ। मतलब स्टॉकहोम में पूरे संसार के जो प्रमुख व्यक्ति थे वे इकट्ठा हुए थे और उन्होंने पर्यावरण संरक्षण के लिए सम्मेलन किया था कि हम क्या करें और क्या ना करें कि पर्यावरण संरक्षित रहे, ठीक है। अगले प्रश्न को आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। सवाल है उन्नीस सौ बानवे में पृथ्वी सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो याद रखिएगा कि सन उन्नीस सौ बानवे में पृथ्वी सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो रियो डी जेनेरो में। कहाँ हुआ था जी? रियो डी जेनेरो में, ठीक है। और पृथ्वी सम्मेलन भी ना एक प्रकृति को संरक्षित रखने का ही सम्मेलन है, ठीक है। पृथ्वी सम्मेलन के अंतर्गत भी हम पृथ्वी पर कैसे प्रदूषण ना फैलाएं, पृथ्वी को कैसे संरक्षित करें, उसके बारे में ही वार्तालाप बातचीत हुई थी, ठीक है। और बहुत सारे नियम बने थे और उन नियमों का पालन बहुत सारे देश करते हैं और कुछ कुछ देश नहीं भी करते हैं, ठीक है। यदि आप प्रदूषण फैला रहे हैं, गंदगी फैला रहे हैं, इधर उधर कचरा फेंक रहे हैं, तो आप उस नियमों का उल्लंघन कर रहे हैं, आप नियम का प्रतिपादन या पालन नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो यदि आप नियम का पालन नहीं कीजिएगा तो पर्यावरण असंरक्षित हो जाएगा, एक से बढ़कर एक भयानक आपदाएं आएंगी जो आपके जीवन को क्षति पहुंचाएंगी। इसलिए आप साफ सफाई का ध्यान रखिए, कम से कम प्रदूषण फैलाइए, ठीक है। अगला प्रश्न है आईपीसीसी, आईपीसीसी का मुख्यालय निम्नांकित में किस नगर में अवस्थित है? तो याद रखिएगा आईपीसीसी, आईपीसीसी का मुख्यालय जो है ना वह जिनेवा में स्थित है। कहाँ है जी? जिनेवा में। जिनेवा में ही आईपीसीसी का मुख्यालय है। आईपीसीसी का मुख्यालय कहाँ है? तो जिनेवा में, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है स्मॉल इज ब्यूटीफुल, इसका हिंदी होगा छोटा सुंदर है, छोटा सुंदर है, स्मॉल इज ब्यूटीफुल किन की रचना है? तो यह एक पुस्तक है और इस पुस्तक के लेखक थे सुमशेर जी। याद रखिएगा ये सवाल कई बार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा है मैट्रिक के बोर्ड परीक्षा में, ठीक है, कि small is beautiful, small is beautiful, small is beautiful के लेखक कौन थे? तो सुमशेर जी। कौन थे? सुमशेर जी, ठीक है। तो कैसा लग रहा है वीडियो, आप हमारे वीडियो का फीडबैक दीजिएगा, ठीक है, और हमारे वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि अधिक बच्चों के पास हमारे वीडियो जाए और वे बच्चे हमारे वीडियो से लाभ उठा सके और हम भी थोड़ा मोटिवेट होंगे कि हमारे वीडियो पर व्यू अधिक आ रहा है, कमेंट अधिक आ रहा है। तो यदि हम मोटिवेट होंगे अंदर से तो हम बहुत सारे वीडियो को बनाएंगे जो आपके लिए काफ़ी लाभप्रद साबित हो सकते हैं। और यदि हम डीमोटिवेट होंगे तो मतलब हम दिन भर में एक या दो वीडियो डालेंगे, ठीक है, तो जो जिससे आपको ही प्रॉब्लम होगी, इसलिए हमारे वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए, ठीक है। और इस वीडियो को बार बार सुनिए तो तब जाके आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूरा क्लियर हो जाएगा, क्योंकि सुनने से बहुत जल्दी याद होता है। और एक बात और, यदि आपने भूगोल किसी कोचिंग में नहीं पढ़ा है या फिर आप जिस कोचिंग संस्था में भूगोल पढ़ते थे या, या वहाँ पे भूगोल पढ़ाई नहीं होता था, तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसका सवाल अपने कॉपी में नोट कर सकते हैं, जो आपके परीक्षा में काफ़ी अच्छा साबित हो सकता है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। सवाल है, संसाधनों के विवेकपूर्ण उपयोग का प्रस्ताव किस वर्ष आया? तो सन उन्नीस सौ अड़सठ, सन उन्नीस सौ अड़सठ में, ध्यान से सुनिएगा सवाल क्या पूछ रहा है, पूछ रहा है कि संसाधनों के विवेकपूर्ण उपयोग का प्रस्ताव किस वर्ष आया? तो सन उन्नीस सौ अड़सठ में, यानी सन उन्नीस सौ अड़सठ में एक नियम बना और उस नियम के आधार पर ना आप संसाधन का उपयोग आवश्यकता अनुसार कीजिए, आवश्यकता से अधिक मत कीजिए, ठीक है। और इसी पाठ में पढ़ना है कि वैसा व्यक्ति जो संसाधनों का उपयोग आवश्यकता से अधिक करता है उस व्यक्ति को हम अर्थव्यवस्था का डाकू कहते हैं। आपने सही सुना कि वैसा व्यक्ति जो संसाधन का उपयोग आवश्यकता से अधिक करता है उसे हम अर्थव्यवस्था यानी इकोनॉमिक्स का डाकू कहते हैं, ठीक है। क्यों कहते हैं? क्योंकि वह उसको उसको दो रोटी का भूख होता है, चार रोटी लेता है, उसको दो रोटी का भूख होता है, चार रोटी लेता है, दो खाता है, दो फेंक देता है। तो ये संसाधनों का विदोहन ही तो हुआ, ये संसाधन का आ, खर्च ही तो हुआ। जितना आवश्यकता है उतना ही आप लीजिए, उससे अधिक मत लीजिए। उतना ही लो थाली में जो बाद में ना जाए नाली में। किसी महापुरुष ने क्या सही कहा है भोजन को बचाने के लिए कि उतना ही लो थाली में जो बाद में ना जाए नाली में, ठीक है। इसलिए आप लोग भी डाकू कहलाएंगे कब? जब आप संसाधन का उपयोग आवश्यकता से अधिक करेंगे तब। इसलिए इसलिए संसाधन यानी सही प्रकार की वस्तुओं का उपयोग आवश्यकता अनुसार कीजिए, आवश्यकता से अधिक मत कीजिए, ठीक है।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं। याद रखिएगा कि संसाधनों का विवेकपूर्ण उपयोग यानी संसाधनों का आवश्यकता अनुसार उपयोग जो नियम बना वो किस वर्ष बना, तो सन 1968 में, ठीक है। और संसाधन के बारे में आप जानते हैं कि उपयोग में लाई जाने वाली सभी वस्तुएं संसाधन है। ये मेरा मार्कर है, मार्कर भी संसाधन है, और ये मैं, मैं भी संसाधन हूँ क्योंकि मैं आपके उपयोग में आ रहा हूँ, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ तो मैं आपके उपयोग में आ रहा हूँ, इसलिए मैं भी संसाधन हूँ। ये मेरा व्हाइट बोर्ड संसाधन है, यहाँ पर बल्ब लगा हुआ है, ये संसाधन है, जिस मोबाइल से ये रिकॉर्डिंग हो रहा है वो भी संसाधन है, मिट्टी संसाधन है, आपका मल मूत्र भी संसाधन है, क्योंकि मल मूत्र आपके उपयोग में नहीं है लेकिन कीड़ा मकोड़ा के तो उपयोग में है ना जी। इसलिए ब्रह्मांड की सभी वस्तुएं संसाधन है, क्योंकि सबका कुछ ना कुछ यूजेज है, सबका कुछ ना कुछ उपयोग है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न को आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। सवाल है, सार्वजनिक स्थान पर बना मंदिर किस प्रकार का संसाधन होता है? सार्वजनिक स्थान पर जो मंदिर बना है वह मंदिर जो होगा कौन सा संसाधन होगा? तो सामुदायिक होगा। और सामुदायिक क्यों होगा? क्योंकि मंदिर सिर्फ आपका नहीं है, मंदिर में पूरे गांव वाले जाकर के पूजा कर सकते हैं, गांव वाले छोड़िए दूसरे गांव वाले भी आके पूजा पाठ कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि मंदिर जो है ना सामुदायिक संसाधन है, निजी संसाधन नहीं है, व्यक्तिगत संसाधन व्यक्तिगत संसाधन नहीं है। मतलब वैसा संसाधन जिसका उपयोग ना समुदाय यानी समूह के लोग करें, यानी बहुत सारे लोग करें, उसको हम सामुदायिक संसाधन कहते हैं, ठीक है। तो आपने समझा कि मंदिर को हम सामुदायिक संसाधन कहेंगे, विद्यालय के को भी हम सामुदायिक संसाधन कहेंगे, क्योंकि वहां पर भी बहुत सारे बच्चे आते हैं, पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिमिट्स टू ग्रोथ नामक पुस्तक किस वर्ष प्रकाशित हुई? तो लिमिट्स टू ग्रोथ जो है ना पुस्तक, इस पुस्तक की जो छपाई हुई थी सन उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में हुई थी, इस बात को आप याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में किस संसाधन की कमी है? तो राजस्थान की राजधानी है जयपुर, और राजस्थान में भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल थार है, ठीक है। और विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल सहारा है जो कि अफ्रीका में है, तो वो तो विश्व का हुआ। और भारत में सबसे बड़ा रेगिस्तान कहाँ है, मरुस्थल कहाँ है? तो थार है जो कि राजस्थान में है, और राजस्थान में मरुस्थल होने के कारण यहाँ पर जल का अभाव है। तो याद रखिएगा कि राजस्थान में किस संसाधन की कमी है, तो राजस्थान में जल ऊर्जा यानी जल संसाधन की कमी है। भाई ऑप्शन सवाल आएगा, टिक कीजिएगा कि राजस्थान में किस संसाधन का अभाव है, तो जल का, पानी का, ठीक है। अगला प्रश्न है, तट रेखा से कितनी समुद्री मील तक महासागरीय क्षेत्र किसी देश का अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र कहलाता है? ये सवाल इतना लंबा ना पूछ के यहाँ से ये पूछ सकता है कि किसी देश का अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र कहलाता है कितना, तो 200 एन एम, 200 एनएम। याद रखिएगा कि 200 एनएम इसका राइट ऑप्शन होगा। जब पूछेगा कि अपवर्जक, जब पूछेगा कि अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र कितना है तो 200 एनएम पर टिक कीजिएगा। अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र कितना है तो 200 एनएम पर टिक कीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, संसाधन के रूप में किसी पदार्थ का अस्तित्व किस पर निर्भर करता है? तो याद रखिएगा उपयोगिता पर, ठीक है। किस पर निर्भर करता है? तो उपयोगिता पर, ठीक है। यदि उसका उपयोग अधिक होगा तो संसाधन का अभाव होगा और उपयोग कम होगा तो संसाधन का अभाव नहीं होगा। यदि कोई संसाधन है, मार्केट में कोई सामान महंगी क्यों होती है, कोई सामान सस्ती क्यों होती है? तो जिस वस्तु का दाम, सॉरी, जिस वस्तु का मांग अधिक है, जिस वस्तु का मांग यानी डिमांड अधिक है, वह वस्तु जो होगा शॉर्ट करने लगेगा, उस वस्तु का अभाव होने लगेगा। और जिस, जिस वस्तु का डिमांड कम है वह वस्तु परी की परी रह जाएगी, ठीक है। तो यदि आप, यदि आप संसाधन को बचाना चाहते हैं तो आवश्यकता अनुसार संसाधन का उपयोग करें, आवश्यकता से अधिक न करें, ठीक है। अगला प्रश्न है, भारत में सबसे अधिक विस्तार किस मिट्टी का है? मतलब भारत में सबसे अधिक कौन सी मिट्टी है? तो याद रखिएगा भारत में सबसे अधिक जलोढ़ मिट्टी है। ऐसे तो सभी प्रकार की मिट्टी भारत में है, काली मिट्टी भी है, जलोढ़ मिट्टी भी है, रेतीली मिट्टी भी है, पीली मिट्टी भी है, लेटराइट मिट्टी भी है, लेकिन सबसे अधिक किस मिट्टी का विस्तार है? तो जलोढ़ मिट्टी का। मतलब भारत में सबसे अधिक कौन सी मिट्टी है? तो जलोढ़ मिट्टी, ठीक है। जलोढ़ मिट्टी इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें जल धारण करने की क्षमता अधिक होती है और इसमें अधिकांश समय तो हाल होता है, यानी नमी होती है, ठीक है। अगला प्रश्न है, पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण निम्नांकित में कौन है? तो पंजाब में भूमि निम्नीकरण का ना प्रमुख कारण ना अधिक सिंचाई को मानते हैं, क्योंकि पंजाब में ना अधिक सिंचाई होता है, जिसके कारण भूमि का निम्नीकरण होता है, ठीक है। और पता है कि इस साल भारत ने भारत इस साल भारत का रिकॉर्ड तोड़ दिया है पंजाब ने। पंजाब ने सबसे अधिक गेहूं का उत्पादन किया है, ठीक है। सभी राज्यों को पीछे छोड़ दिया है, पंजाब सबसे अधिक गेहूं का उत्पादन किया है इस वर्ष, ठीक है। अगला प्रश्न है, इनमें कौन स्थानबद्ध मिट्टी का उदाहरण है? तो इनमें से ना काली मिट्टी जो है ना स्थानबद्ध मिट्टी का उदाहरण है, और काली मिट्टी को हम रेगुर मिट्टी भी कहते हैं और काली कपासी मिट्टी भी कहते हैं। काली कपासी मिट्टी इसलिए कहते हैं क्योंकि काली मिट्टी पर ही कपास की खेती यानी कॉटन की खेती अधिक होती है, इसलिए काली मिट्टी को हम रेगुर मिट्टी या काली कपासी मिट्टी भी कहते हैं। आप इसको याद रखिएगा, ठीक है।
अगला प्रश्न है, पुरानी जलोढ़ मिट्टी को क्या कहते हैं? तो जब पुरानी जलोढ़ मिट्टी होगी तो उसमें ना बंजरी जो होता है, बंजरी आकर पत्थर की संख्या ना अधिक हो जाएगी। तो पुरानी जलोढ़ मिट्टी को हम बांगर मिट्टी कहते हैं और नई जलोढ़ मिट्टी को हम खादर मिट्टी करते कहते हैं। इसमें नहीं है, लेकिन आपको हम बता दे रहे हैं, याद रखिएगा कि नई जलोढ़ मिट्टी को हम खादर मिट्टी इसलिए कहते हैं क्योंकि नई जलोढ़ जो मिट्टी होती है ना वह उपजाऊ होती है, इसमें कंकड़ पत्थर की संख्या कम होती है, ठीक है। लेकिन पुरानी जलोढ़ मिट्टी में ना कंकड़ पत्थर की संख्या अधिक होती है और यह उपजाऊ नहीं होती है। तो याद रखिएगा, नई जलोढ़ मिट्टी को हम खादर मिट्टी कहते हैं और पुरानी जलोढ़ मिट्टी को हम बांगर मिट्टी कहते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, भारतीय कृषि का राष्ट्रीय सकल घरेलू उत्पाद में कितना योगदान है? सकल घरेलू उत्पाद का मतलब क्या है? जीडीपी। जीडीपी आपने न्यूज में जीडीपी का नाम अक्सर सुना ही होगा कि जीडीपी, जीडीपी यानी सकल घरेलू उत्पाद, मतलब भारत में खेती का, खेती से कितना जीडीपी उत्पन्न होता है तो सत्रह दशमलव तीन दो परसेंट। याद रखिएगा, पूरा खेती जो होता है भारत में, वो, वो, पूरा खेती भारत में जो होता है ना, वह ना पूरा देश को ना सत्रह दशमलव तीन दो परसेंट जीडीपी देता है, ठीक है। और सकल घरेलू उत्पाद से ही कोई देश विकसित बनता है और कोई देश विकासशील बनता है और कोई देश पीछे रह जाता है, ठीक है। तो यदि आपके, आपके देश में जीडीपी, जीडीपी अधिक होगी यानी सकल घरेलू उत्पाद अधिक होगा तो आप विकसित होइएगा और कम होगी तो आप विकासशील होइएगा। भारत का जीडीपी उतना नहीं है, इसलिए भारत आज भी विकासशील देशों में गिना जाता है, भारत विकसित देश नहीं है, ठीक है। अगला प्रश्न है, मिट्टी का पीएच मान कितना होता है? पीएच बोले तो पावर ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है। मिट्टी का जो पीएच मान होता है सात होता है, ठीक है। सात कहने का मतलब क्या, ना मिट्टी अम्लीय है और ना ही क्षारीय है, मिट्टी क्या है तो मिट्टी जो है उदासीन है, ठीक है। क्या है? उदासीन। और मिट्टी जब अम्लीय होती है तो मिट्टी जो होती है ना, अम्लीय होने के बाद ना वह अनुपजाऊ हो जाती है, उस पर किसी फसल का उपज नहीं होता है, उस मिट्टी से रे निकलने लगता है, लवण निकलने लगता है और मिट्टी बंजर हो जाती है, ठीक है। इसलिए मिट्टी की उपजाऊ बनाने के लिए हमें प्रत्येक वर्ष अपने खेतों में नए नए फसल उगाने चाहिए और खाद खरी भी समय पर डालना चाहिए, ठीक है। यहाँ तक कि पशुओं का मल मूत्र, सब्जी के छिलका वगैरह वगैरह डालेंगे तो मिट्टी काफ़ी अधिक उपजाऊ होगी, ठीक है। अगला प्रश्न है, मिट्टी संरचना में मूल चट्टान के ऊपर कितनी परतें होती है? जो मिट्टी की संरचना होती है उसमें मूल चट्टान के ऊपर ना तीन परतें होती है, इसको याद रखिएगा। लास्ट सवाल है इस वीडियो का, इनमें कहाँ जैविक मिट्टी नहीं पाई जाती है? तो झारखंड। झारखंड में जैविक मिट्टी नहीं पाई जाती है और जगह पाई जाती है, ठीक है। तो हमने ना भूगोल का वीडियो बनाना शुरू किया तो हमने ये नहीं देखा ना कि हम पार्ट बाई पार्ट बनाए, क्योंकि भूगोल के जो आपका एनसीईआरटी का बुक है उसमें किसी पार्ट में कम ऑब्जेक्टिव सवाल है तो किसी में अधिक ऑब्जेक्टिव सवाल है, तो हम ना लाइन बाय लाइन इसी तरह हम बनाते जाएंगे, उसको अ, Class one, class two, class three का नाम देंगे, ठीक है। तो आप लाइन से पूरे भूगोल के वीडियो को देखिएगा और हिंदी संस्कृत को भी देखिएगा, क्योंकि हिंदी और संस्कृत को कम मत समझिए। कोई भी विषय कम नहीं होता है, सभी विषय अपने जगह सही है। सोचिए, जरा सोचिए आप, जब मैथ सौ नंबर देता है, विज्ञान सौ नंबर देता है, अंग्रेजी सौ नंबर देता है, हिंदी सौ नंबर देता है, सामाजिक विज्ञान सौ नंबर देता है, तो हम सिर्फ एक विषय को क्यों पढ़ें? हमको सब विषय पढ़ना पड़ेगा, तभी तो हमारा अच्छा मार्क्स आएगा। सिर्फ मैथ और साइंस पढ़ के आप कितना ला सकते हैं? इसलिए सभी विषय को पढ़िए, किसी भी विषय को किसी से कम मत समझिए। सभी विषय अपने जगह सही है, आपके अंदर सभी विषयों का ज्ञान होना चाहिए, तभी आप स्वर्गुण संपन्न हो पाएंगे और मैट्रिक के बोर्ड परीक्षा में काफ़ी अच्छे मार्क्स स्कोर कर पाएंगे। तो मैं आशा करता हूं आप सही से पढ़ते होंगे। तो बस आज के लिए इतना ही, कल मिलेंगे नए वीडियो में नई उमंग के साथ। बस आपसे विदाई लेना चाहता हूं। जय हिंद, जय भारत।